नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि जो उच्च न्यायालय हैं यानी जो High Court है भारत में, वहां पर जो महिला न्यायाधीश यानी कि जो महिला जो जज हैं उनकी संख्या कम है। अब वो कम क्यों है उसका रीजन हम जो है जानेंगे, साथ ही साथ उसको बढ़ाया कैसे जाएगा ये भी हम डिस्कस करने वाले हैं। पीडीएफ के बारे में आप लोगों को इन्फॉर्मेशन दे देता हूं कि पीडीएफ जो है वो आप लोगों को टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाकर आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं इस वीडियो की पीडीएफ। ओके, अगर वो लिंक ओपन ना हो तो क्या करें सर, तो टेलीग्राम ओपन करिए, वहां पर लिख लीजिए Self Study, Self Study लिखिए और इस तरीके का एक आइकन आपको नजर आएगा और जिसके ऊपर लगभग दस हजार के यानी नौ हजार नौ सौ के आसपास जो है बच्चे जुड़े हुए हैं। तो वहां से आप सीधे डायरेक्ट भी ज्वाइन कर सकते हैं और पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। क्लियर? तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अभी थोड़े दिन पहले क्या था कि जो भारत के न्यायाधीश, मुख्य न्यायाधीश हैं यानी Chief Justice of India, उन्होंने एक चिंता व्यक्त की। उन्होंने कहा कि जो भारत के अंदर जो High Court है वहां पर न्यायाधीशों के रूप में अगर महिलाओं की बात करें तो उनकी संख्या बहुत कम है। ये सीजीआई ने बात बोली। कब बोली? ये बात बोली गई उनके द्वारा अंतर्राष्ट्रीय महिला न्यायाधीश दिवस यानी 10 मार्च को। 10 मार्च को क्या बनाया जा रहा था? अंतर्राष्ट्रीय महिला न्यायाधीश दिवस मनाया जा रहा था। वहां पर एक प्रोग्राम आयोजित किया गया था और उस अवसर पर Chief Justice of India ने अपनी ये चिंता व्यक्त की। क्लियर हुआ? अब ध्यान रखना है कि एग्जाम में पूछा जा सकता है अंतर्राष्ट्रीय महिला न्यायाधीश दिवस कब मनाया जाता है। थोड़ा बहुत इसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय महिला न्यायाधीश दिवस होता क्या है। देखिए 2021 में जो यूएन है, यूएन के द्वारा, संयुक्त राष्ट्र महासभा के द्वारा एक रिजोल्यूशन पास किया जाता है, रिजोल्यूशन 75/274, जिसमें कहा गया कि 10 मार्च को हम जो है वो हर हर साल की 10 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला न्यायाधीश दिवस के रूप में मनाएंगे। तो ये बात बोली गई दो हज़ार इक्कीस में, दो हज़ार इक्कीस में। अच्छा, भारत की थोड़ी बहुत भूमिका बता देते हैं। ये जो प्रस्ताव, ये जो रिजोल्यूशन लाया गया था, इसको भारत ही स्पॉन्सर कर रहा था। क्लियर हुआ? और भी बहुत सारे देश इसके अंदर शामिल थे। और ये जो रिजोल्यूशन लाया गया वो कहां पर लाया गया था? वो कतर के अंदर प्रस्तुत किया गया था। ओके, अब इसके सिग्निफिकेंस या कहीं इसकी इंपॉर्टेंस क्या क्या है? देखिए, इसके द्वारा क्या है, जो महिला जो न्यायाधीश हैं, जो महिला जो जज हैं, उनके द्वारा जो भी काम किए गए हैं, जो भी उनके द्वारा प्रयास किए जा रहे हैं, उनको बाहर लेके आना, उनको लोगों को बताना कि ये कितने ज्यादा इंपॉर्टेंट, इनके द्वारा कितने बढ़िया बढ़िया डिसीजन या इतने महत्वपूर्ण काम इनके द्वारा किए गए हैं। साथ ही साथ इसका ये फर्क ये पड़ता है कि जो भी महिला, जो भी लड़कियां, युवतियां जो सपना देखती हैं कि हम जज बनेंगे, हम जो है वो पॉलिटिक्स में जाएंगे, तो उनको आगे लेके आना, उनकी प्रेरणा बनना, उनको एम्पावर करना इसका उद्देश्य है। साथ ही साथ इसका ये उद्देश्य भी ये है कि जो भी न्यायिक सेवाएं हैं उसके अंदर लैंगिक असमानता को खत्म करना। लैंगिक असमानता को अभी मैं आप लोगों को समझाऊंगा कि यहाँ पर पुरुष ज्यादा हैं, महिलाएं बहुत कम हैं। तो कहीं ना कहीं यूएन का ये मानना है कि ये जो सतत विकास लक्ष्यों को प्राप्त करने में मदद करेगा अगर लैंगिक समानता लैंगिक असमानता को खत्म कर दिया कहां पर, न्यायिक सेवाओं में। अच्छा, सतत विकास लक्ष्य यानी कि Sustainable Development Goal होता है एसडीजी। एसडीजी लक्ष्य नंबर फाइव, इसके अंदर ये बात बोली गई है कि लैंगिक समानता हासिल करना और सभी महिलाओं व लड़कियों को सशक्त बनाना, ये इसका लक्ष्य है यूएन का। एसडीजी ध्यान रखना, ये काफी इंपॉर्टेंट है। ओके, अब न्याय न्यायपालिका में महिलाओं की स्थिति के बारे में बात करते हैं कि भारत में कितनी जो है वो स्थिति है, कैसी सिचुएशन है महिलाओं की। देखिए, High Court में अगर मैं बात करूं, महिला न्यायाधीश जो है वो केवल 11.5% है। भारत में कितने High Court हैं, एक तो ये चीज, और उन High Court के अंदर कितनी महिलाएं हैं, सिर्फ और सिर्फ 11.5%। सर्वोच्च न्यायालय यानी Supreme Court की बात करूं तो 33 जो है वहां पर जजेस हैं, और उन 33 में से केवल सिर्फ और सिर्फ चार महिलाएं ही न्यायाधीश हैं। कमाल की बात है ना, पूरे देश के अंदर इतने सारे High Courts हैं, उन High Courts में से सिर्फ 11.5% महिलाएं हैं, और High Court में जहां पर 33 जजेस हैं उनके अंदर सिर्फ और सिर्फ चार महिलाएं हैं। अच्छा, देश में अगर मैं लॉयर्स की बात करूं, महिला लॉयर्स की अगर बात करूं, तो वो भी कोई अच्छी स्थिति में नहीं है। रजिस्ट्रेशन जो लॉयर्स हैं हमारे देश के अंदर 1.7 मिलियन लॉयर्स हैं, और उन 1.7 मिलियन में से केवल 15% ही केवल 15% ही महिलाएं हैं। तो देखा जाए तो लॉयर्स की स्थिति भी कुछ सही नहीं है यहाँ पर। अच्छा, महिला प्रतिनिधियों का कम होने का क्या कारण है, क्यों कम है ये? एक तो कहा जा रहा है कि समाज की पितृसत्तात्मक यानी पेट्रियार्कल सोसाइटी के कारण। अच्छा, कैसे? देखिए, पेट्रियार्कल सोसाइटी के कारण क्या है, एक तरीके से जो भी महिलाएं काम कर रही हैं, जैसे कि जो जजेस, जो कि कहीं की जो लॉयर्स हैं, इन खुद उन्होंने कहा है कि जो लॉयर्स हैं उनकी जो वहां पर सिचुएशन है वो सही नहीं है, उनके डिसीजन को कहीं ना कहीं दबा दिया जाता है, उनके ओपिनियन को कहीं ना कहीं दबा दिया जाता है, लैक ऑफ रिस्पेक्ट वहां पर दी जाती है उन्हीं के बार के द्वारा, जो बार एंड बेंचेस के द्वारा उनको रिस्पेक्ट कम दी जाती है। तो ये वो कह रहे हैं कि कहीं ना कहीं हमारी रिस्पेक्ट, हमारे ओपिनियन, इन सबको कम किया जाता है। तो एक पितृसत्तात्मक सोच यहाँ पर देखने सोच देखने को मिलती है। और अब ये समय है कि भाई आवश्यकता को देखते हुए जो भी जो High Court है या फिर कहीं की Supreme Court है, वहां पर रिकमेंडेड किया जाए रिकमेंडेड किया जाए महिलाओं को, और पितृसत्तात्मक जो मानसिकता है उससे बचा जाए, यानी कि बायसनेस ना दिया जाए, महिलाओं को भी आगे आने का एक बिल्कुल बराबर हक दिया जाए। ओके, अपारदर्शिता कॉलेजियम प्रणाली, अच्छा ये क्या है? आज आपको पता है कि जो एक लोअर लोअर जुडिशरी की अगर मैं बात करता हूं तो लोअर जुडिशरी तक पहुंचने के लिए एक एग्जाम होता है, ठीक है। वो एग्जाम तो महिलाएं पास कर लेती हैं और उस एग्जाम में पास होकर वो वहां पर अपना काम करने लग जाती हैं, तो वहां पर वो जज नियुक्त हो जाती हैं। लेकिन लोअर जुडिशरी के बाद जो अगर ऊपर जाना है, तो यानी ऊपर अगर आपको कहें कि High Court Supreme Court में जाना है, तो ये डिसाइड कौन करता है? ये डिसाइड करता है कॉलेजियम। अच्छा, कॉलेजियम एक तरीके से ऐसे समझो ग्रुप है, ये काफी बड़ा इंपॉर्टेंट इशू है, लेकिन इसको मैं इस वीडियो में तो कवर नहीं कराऊंगा। इसको ऐसे समझो एक ग्रुप है जिस ग्रुप के द्वारा रिकमेंडेड किया जाता है आ, महिलाओं को या पुरुषों को, जो जजेस हैं उनको अपर यानी हायर कोर्ट के अंदर उनको रिकमेंडेड किया जाता है कि इनको आप नियुक्त कर लीजिए। तो ये कॉलेजियम करता है, ठीक है, ये कॉलेजियम का काम होता है। फर्स्ट सबसे पहले क्या होता है, लोअर जुडिशरी पर एग्जाम दो, एग्जाम देकर आप जज बन जाते हो लोअर लेवल पे, ठीक है। फिर उसके बाद अगर आप पर हायर जाना है तो कॉलेजियम के द्वारा ही आपकी समझो कि इसके द्वारा आपका प्रमोशन हो रहा होता है। तो कॉलेजियम के अंदर क्या है कि एक तरीके से ये देखने को मिलता है वो एक अपारदर्शी है, यानी वहां पर कोई ट्रांसपेरेंसी नहीं है कि आप कैसे सेलेक्ट कर रहे हो, कैसे ऊपर लेके जा रहे हो, तो उसके अंदर अपारदर्शिता बनी हुई है। और जिसके कारण क्या है, एक बायसनेस इसके अंदर देखने को मिलती है कि आप जो है वो ज्यादातर पुरुषों को पुरुषों को आगे लेके आ रहे हो, महिलाओं को नहीं लेके आ रहे हो, ये ऐसे इसके ऊपर इल्जाम लगे भी हैं। ओके, जैसे इसका आपको एक उदाहरण देता हूं। Supreme Court के अंदर कॉलेजियम के द्वारा High Court के लिए High Court के लिए 192, 192 जो उम्मीदवारों की सिफारिश की गई थी, इस 192 में से केवल 37 केवल 37 महिलाएं थी। 37 का अगर मैं परसेंटेज बताऊं, सिर्फ 19% महिलाएं थी, सिर्फ 19%। और इस 19% या कहूं इस 37 में से नियुक्त कितनी की गई थी, केवल 17, केवल 17। तो आप सोच कर देखिए कितना ज्यादा कम परसेंटेज निकल के आता है यहां पर। तो ये बायसनेस का बताया, क्योंकि कॉलेजियम का कोई ट्रांसपेरेंट तो है नहीं कि आप कैसे कर रहे हो, ये कोई नहीं बताता यहां पर। क्लियर। अब महिलाओं का एक तरीके से कहा जा रहा है कि रिजर्वेशन का अभाव है। देखिए कई जो राज्य हैं हमारे देश के अंदर, वहां पर जो निचली अदालत है वहां पर कहीं ना कहीं जो न्यायपालिका है तो महिलाओं के लिए एक आरक्षण की नीति यानी रिजर्वेशन का प्रावधान किया गया है। और अगर जो प्रावधान किया गया है जिससे क्या है कि महिलाओं की स्थिति सुधरी है वहां पर, जैसे कि असम की मैं बात करूं, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, उड़ीसा, राजस्थान, यहाँ पर जो है महिलाओं के लिए न्यायपालिका में रिजर्वेशन है। और रिजर्वेशन के कारण यहाँ पर क्या है कि महिलाओं के लिए, महिलाएं जो यहाँ पर 40 से 50% तक महिलाएं जो है न्यायिक अधिकारी हैं। तो एक तरीके से काफी सारे राज्य हैं जहां पर आरक्षण का अभाव है और महिलाओं को उतना प्रतिनिधित्व नहीं मिल पा रहा है। सेम ये काफी ज्यादा इशू बना हुआ है कि महिलाओं को पार्लियामेंट के अंदर भी 33% आरक्षण देने की बात की गई है, विधानसभा, राज्य विधानसभा में 33 और संसद के अंदर भी 33% आरक्षण देने की मांग की गई है, लेकिन ये आज तक एक तरीके से कभी पारित नहीं हुआ है। बोल दिया गया लेकिन पारित नहीं हुआ है। रीजन क्या है, क्योंकि काफी सारे जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं वो इसका विरोध कर देती हैं, उसको पास ही नहीं होने देती। कहते तो हैं कि हम महिलाओं को ऊपर लेके आएंगे, हम नारी सम्मान करते हैं, नारी को इक्वल लेकर आएंगे, लेकिन भाई इसको पास करने की बात आए तो कोई करना करके राजी भी नहीं है यहाँ पर। ओके, अच्छा, एक और दूसरा रीजन यह बताया गया है कि पारिवारिक उत्तरदायित्व भी बढ़ता है, जैसे कि आयु बढ़ रही है तो यह एक आयु हो गया, या फिर पारिवारिक उत्तरदायित्व, जिसके कारण क्या होता है कि जो वो लोअर लोअर जुडिशरी सिस्टम में तो हैं, लेकिन जब उनके हायर लेवल या फिर हायर जुडिशरी के अंदर उनके प्रमोशन की बात होती है तो ये पारिवारिक उत्तरदायित्व उनके आड़े आ जाता है, तो ये एक रीजन हो गया। एक होता है लिटिगेशन क्षेत्र में महिलाओं की पर्याप्त संख्या का अभाव है। देखिए आपको पता है कि बार सिस्टम से बार सिस्टम से बेंच के अंदर बार सिस्टम यानी बार जो होता है ना कि जिसमें बार लाइसेंस होता है, जो लॉयर्स को लाइसेंस प्रोवाइड करवाया जाता है, तो वहां से क्या होता है कि जजेस को ऊपर की तरफ यानी नियुक्त किया जाता है। वहां पर क्या है कि महिलाओं की संख्या ऑलरेडी कम है, ऑलरेडी कम है तो वहां से चुनेंगे कैसे? तो कहीं ना कहीं कहा जा रहा है कि आप उस पूल को भरिए जहां पर महिलाओं की संख्या कम है, जहां से आप उठाते हो, एलिवेट करते हो महिलाओं को एक तरीके से जज बनाने के लिए, तो आपको तो सबसे पहले ये पूल भरना होगा। यहां पर ज्यादा से ज्यादा लॉयर्स जो हैं यहां पर लाने होंगे। क्लियर। दूसरी बात यह है कि न्यायिक अवसंरचना यानी Judicial Infrastructure ठीक नहीं है। जैसे ठीक कैसे नहीं है, आप बुनियादी ढांचे की बात कर लीजिए, जैसे कि आ, महिलाओं के लिए सब से सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही आती है कि वहां पर कोर्ट रूम में बहुत ज़्यादा भीड़ भाड़ है, बहुत ज़्यादा तंग एरिया है, वहां पर टॉयलेट का अभाव है, महिलाओं के लिए टॉयलेट का अभाव है, चाइल्ड केयर सुविधाएं नहीं है वहां पर, तो एक Judicial Infrastructure ही बहुत ज़्यादा वीक है। और बात करें कि पिछले सत्तर सालों से कुछ किया नहीं गया है कि भाई Supreme Court या High Court के अंदर पदोन्नति के लिए उपलब्ध करवा सके कुछ ऐसी सुविधा कि महिलाओं को बराबरी इक्वल एक जैसा सम्मान या फिर उनको ऊपर लाया जा सके, तो ये पिछले सत्तर सालों से कुछ हुआ नहीं है यहाँ पर। एक तरीके से बात करें तो देखिए महिलाओं की जो संख्या है भारत में लगभग 50 परसेंट के लगभग है, और उनके 50 परसेंट की बात करें तो बात करें ये बार काउंसिल के अंदर मैंने कहा ना कि उसमें महिलाएं कम है, लेकिन इतनी भी कम नहीं है कि उनको एलिवेट ना किया, मतलब कि जुडिशरी के अंदर यानी कि न्यायाधीश के रूप में ऊपर ना लाया जा सके। भाई लाया जा सकता है, छांटा जा सकता है, लेकिन ये, ये एक तो यहाँ पर संख्या भी कम है, लेकिन इस संख्या कम से भी ऊपर छांटने की भी संख्या बहुत ज्यादा कम है, लाया भी बहुत कम जाया जा रहा है। तो कहा जा रहा है कि जितनी यहाँ पर बार के अंदर, बार काउंसिल के अंदर जितनी भी महिलाएं, कम से कम आप उनको तो लेकर आइए ना ऊपर, तो आप वो भी नहीं कर रहे हो। अच्छा, उच्च न्यायालय में उच्च महिला प्रतिनिधित्व का क्या महत्व है? अगर महिला को चुना जाता है तो उससे क्या फर्क पड़ जाता है? तो एक सवाल ये भी उठता है हमारे सामने। देखिए, महिला न्यायाधीशों की अधिक संख्या और उनकी अधिक दृश्यता अधिकाधिक महिलाओं के न्याय प्राप्त करने और उन अपने अधिकार पाने के लिए न्यायालय तक पहुंच प्राप्त प्रेरित प्रेरित कर सकती है। मतलब कि देखिए, अगर एक महिला है, वो जज है वहां पर, और एक दूसरी जो पीड़ित महिला है उसको लगता है कि यार मैं आगे कैसे जाऊंगी, तो उसको लगता है कि यार ये महिला ही है जो मेरे दर्द को समझेगी और मैं शायद यहाँ पर जाके अपने लिए न्याय की गुहार लगा सकती हूँ, तो कहीं ना कहीं ये मदद मिलती है। लेकिन हाँ, मानते हैं कि हर एक चीज़ में ये पॉसिबल नहीं हो सकता कि आप आ, मतलब कि एक महिला एक न्याय जो कहें कि जज है और महिला ही जो है वो एक विक्टिम भी आई हुई है यहाँ पर, आ, मतलब कि जिसके ऊपर अपराध हुआ है। आ, तो एक ऐसा ज़रूरी नहीं कि महिला महिला देखकर कंफर्टेबल करेंगे, लेकिन काफ़ी सारे केसेस में ऐसा होता है कि उसको कहीं ना कहीं ये विश्वास हो जाता है कि मेरी तो यहाँ सुनी जाएगी एक जैसे जेंडर होने के कारण, ऐसा बोला जा रहा है। लेकिन इसके ऊपर कम संभावनाएं भी होती हैं। और एक उदाहरण जैसे यहाँ पर दिया गया कि ट्रांसजेंडर महिलाएं अगर अपना मामला लेके आती हैं और वो देखती हैं कि जो न्यायाधीश के रूप में ट्रांसजेंडर महिलाएं वहां पर बैठी है, तो उनको कहीं ना कहीं जो न्यायिक या जुडिशरी के ऊपर एक भरोसा हो जाता है, वहां पर उस पर भरोसा बढ़ने लग जाता है। अब एक तरीके से बोला गया है कि अलग-अलग दृष्टिकोण हमें देखने को मिलते हैं। ऑब्वियसली अगर न्यायपालिका के अंदर अलग-अलग एरिया से लोगों आएंगे, अलग-अलग उनके जीवन एक्सपीरियंस को वहां पर लाया जाएगा, तो वो एक बढ़िया अच्छे तरीके से वहां पर फैसला सुनाने में वो हेल्प करेंगे वहां पर। अच्छा, बेंच में विविधता बढ़ेगी। ऑब्वियसली एक इंसान को या फिर कहें कि एक महिला को अलग इंटरप्रेट कर पा रही है, एक पुरुष अलग इंटरप्रेट कर पा रहा है, तो वहां पर कहीं ना कहीं एक कंस्ट्रक्टिव आइडिया देखने को मिलता है। रीजनिंग पावर इससे बढ़ जाती है, जुडिशियल की रीजनिंग पावर इससे बढ़ जाती है। जैसे मैंने कहा ना कि किसी को कोई एंगल दूसरे तरीके से समझ आ जाता है और किसी को कुछ दूसरे एंगल से समझ आ जाता है, तो वहां पर एक कंस्ट्रक्टिव सोच, एक कंस्ट्रक्टिव आइडिया बन के सामने आता है, तो काफी ज्यादा ये हेल्प करता है केसेस के अंदर भी। क्लियर? अच्छा, अब आगे की राह क्या होगी? कहीं ना कहीं हमें अपने सोशल जो भी इंस्टीट्यूशन है, जो उनके कहीं ना कहीं उनको बिहेवियर को चेंज करना होगा, उनको समझाना होगा कि महिलाओं को आगे लाना है, इनको पढ़ाना है, तो सारी चीज़ें वहां से हमें करनी होंगी। और आज की डेट में देखा जाए तो मांग भी है, आवश्यकता भी है कि जो High Court है वहां पर आ, महिलाओं को ऊपर लाया जाए और जो पितृसत्तात्मक जो मानसिकता है उसको दूर किया जाए। जो अगर आप प्रमोशन कर रहे हो, उनका पद इंक्रीज कर रहे हो, तो योग्य महिलाओं को आगे लाया जाए। जिला न्यायाधीश जो महिला हैं या फिर कहीं जो महिला लॉयर्स हैं, उनको आगे लाने की उनके उनको आगे लाने के लिए सोचा जाए। क्लियर? और जब तक कहा जा रहा है कि देखिए जब तक महिलाएं सशक्त या एम्पावर नहीं होंगी उनको न्याय नहीं हो सकता, उनके साथ न्याय नहीं हो सकता, जो कहीं ना कहीं सच भी है। अच्छा, और ये बहुत सही समय है कि जो High Court है, जो वो Supreme Court है, उनके अंदर महिलाओं को एक तरीके से लाना होगा, उनका पर्याप्त प्रतिनिधित्व वहां पर करना होगा, ये आवश्यकता है आज की डेट में। और देखिए कहीं ना कहीं कहा जा रहा है कि एक आरक्षण का आप सिस्टम रखिए, जैसे कि जो लोअर जुडिशियल सिस्टम हो गया, आप वहां पर तो एक रख रहे हो रिजर्वेशन, लेकिन आप High Court और Supreme Court में भी कहीं ना कहीं एक हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन का सिस्टम भी आप रखिए, जिससे क्या है कि महिलाओं का जो प्रतिनिधित्व है वो पूरा हो सके यहाँ पर। क्लियर? तो उम्मीद करता हूं कि ये आज का सेशन आप लोगों को समझ में आया होगा कि महिलाओं की संख्या जो है वो कम है, और कम है वो रीजन क्या है, उसको बढ़ाया कैसे जाएगा और बढ़ाने से इससे फायदा क्या क्या होगा। क्लियर है?
उम्मीद करता हूँ कि सारी बातें आपको समझ आई होंगी। समझ आई होगी तो तो लाइक कर सकते हैं वीडियो को, जिससे मुझे समझ में आएगा कि आपको समझ में आ गया, ठीक है। सब्सक्राइब कर सकते हैं चैनल को भी, और पीडीएफ के लिए मैंने आप लोगों को बताया दिया कि पीडीएफ वहाँ पे कैसे डाउनलोड करेंगे, और ज़्यादा ही पसंद आए गए हैं तो शेयर कर दीजिए चैनल को भी एज वेल एज वीडियो को भी। तो thank you for watching this video.